UBB NEWS में आपका स्वागत है। हमारे साथ हैं दलीप बाल्मीकि जी, दिल्ली प्रदेश लोक जनशक्ति पार्टी के ये अध्यक्ष हैं। दलीप जी, आज हमने आपसे एक बात करनी है। जिस तरह से ये चुनाव आयोग का जो फैसला आया है, आम आदमी पार्टी के जो 10-20 विधायकों को निरस्त किया गया है, आपको नहीं लगता है कि ये फैसला जो है देर से आया और दुरुस्त आया है?
देखिए, फैसला तो बहुत दुरुस्त है।
जी।
ये आज नहीं तो कम से कम एक साल पहले आना चाहिए था फैसला।
जी।
देखिए, चुनाव आयोग का अपना पूरी जांच करना था, पूरे उन्होंने एक एक, एक पेज जांच किया है। वो जांच करने के बाद ही इन बीस विधायकों की सदस्यता रद्द की है। ये बहुत ही अच्छा किया है। मैं तो आपसे ही कहूँगा, दिल्ली के जो मतदाताओं के साथ केजरीवाल जी ने जो धोखा दिया है और चुनाव में धकेलने की जो कोशिश की जा रही है, ये दोबारा चुनाव अगर होते हैं, उपचुनाव भी होते हैं, चुनाव आयोग के हजारों लाखों पैसा खर्च होता है, ये बिल्कुल मतदाताओं के साथ बहुत बड़ा धोखा दिया है। और जो डिसीजन है, और इनको तुरंत इस्तीफा अपने मुख्यमंत्री पद से दे देना चाहिए, क्योंकि पढ़ा लिखा आदमी है, आईआरएस है, हैं? आईआरएस को सब संविधान का ज्ञान होना चाहिए। इन्होंने अपने विधायक को बनवा के लाभ का पद दे दिया, लाभ का पद देने के बाद उनको सारी फैसिलिटी दे दी। चुनाव आयोग ने पूरा उस चीज का पूरे एक एक ढंग से उनको नोटिंग करा है कि क्या टेलीफोन की व्यवस्था थी, क्या कार की व्यवस्था थी, सारा इन लोगों ने फायदा उठाया है। तो इसलिए चुनाव आयोग का फैसले का मैं सम्मान करता हूँ। ये फैसला बहुत पहले आ जाना चाहिए था, क्योंकि उस फैसला पहले आता तो दिल्ली के जो राज्यसभा के तीन संसद, तीन राज्यसभा सांसद बनाए गए हैं, उनको उसमें दो ही भी, दो ही भी बनते। तो इसलिए बड़ा ही चाल है इन लोगों की, क्या चाल है। लेकिन चुनाव आयोग का फैसले का मैं बहुत बड़ा सम्मान करता हूँ, बहुत बड़ा, कि आज देश के अंदर तो संविधान का जो लागू है, बाबा साहब अंबेडकर ने संविधान जो बना उसके तहत ये देश चल रहा है, इस संविधान के तहत ही इनकी सदस्यता रद्द हुई।
अच्छा, जैसे कि आपसे मैं एक सवाल लेना चाहूंगा कि जिस तरह से अपने इन्होंने राज्यसभा मनोनीत करे हैं, वो ये फैसला आने के बाद में क्या इनके राज्यसभा पर भी कोई असर पड़ेगा?
नहीं, बिल्कुल आना चाहिए। मैं तो संविधान चुनाव आयोग से मांग करूंगा, अपने जो राज्यसभा का सभापति उनसे मांग करूंगा, उपराष्ट्रपति वहीं से, कि अभी इन्होंने सदस्यता का शपथ नहीं ली है राज्यसभा में, इसलिए उनकी आज जो बीस सदस्यों के मुताबिक छियालीस सदस्य बच जाते हैं, चार सदस्य भी भाजपा के हैं, तो छियालीस सदस्यों के रेशों के मुताबिक इनके दो विधायक, दो राज्यसभा सदस्य बनते हैं, तो उनका एक की सदस्यता का भंग की जाए।
तो अब मैं एक सवाल और लेना चाहूंगा सर आपसे कि जैसा कि अगर केजरीवाल जी अगर इस्तीफा देते हैं और मान लीजिए बीस इनके जो विधायक हैं उन पे अगर उपचुनाव होता है या पूरे सिरे से जो चुनाव होते हैं, तो लोक जनशक्ति पार्टी की क्या तैयारी रहेगी?
देखिए, लोक जनशक्ति पार्टी जो बीस विधायक है उन उस सीटों पर भी तैयार है, और जो सत्तर पूरा भंग हो के अगर पूरे दिल्ली जो है उस पर भी तैयार है। लेकिन हम लोग अपने जो हमारे जो पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष परम मान्य रामविलास पासवान साहब, क्योंकि वो एनडी के पार्ट है, और चिराग पासवान जी हमारे बोर्ड के चेयरमैन, वो जैसा फैसला करेंगे, वो अगर कहेंगे दलीप बाल्मीकि जी आपकी पूरी कितनी सीटों पर तैयारी है, तो मेरी सीट के मेरे साथियों की तैयारी पूरी सत्तर के सत्तर सीटों पर तैयारी है।
जी। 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 तो हमारे साथ है धनोज जी, ये उपाध्यक्ष हैं दिल्ली प्रदेश लोक जनशक्ति पार्टी के। सर, आप धनोज जी एक बात बताइए कि कितना फैसला जो है ये देर रात से आया, दुरुस्त आया, इससे आप कितने सहमत हैं?
देखिए, मैं आपके चैनल के माध्यम से दिल्ली वासियों के विषय में और सरकार के विषय में बताना चाहूँगा कि ये फैसला बहुत पहले ही आ जाना चाहिए।
जी।
इस फैसला को लिपापोती किया गया, जो मेरा मानना है, जो सूझबूझ है अपने पढ़े लिखे अनुसार, संविधान के अनुसार, क्योंकि दिल्ली जो है यूटी है, यूनियन टेरिटरी है, यहाँ उपराज्यपाल उनके प्रशासक होते हैं और दिल्ली सरकार जो चुने जाते हैं उसको काम करने का दायित्व दिया जाता है।
जी। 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 जी।
और मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि केजरीवाल साहब यूपीएससी दो दो बार कंप्लीट किए, आईआईटी कंप्लीट किया, और इन चीज़ों में सिर्फ संविधान की पढ़ाई होती है और संविधान को भली भांति जानते हैं।
ठीक है, आईआरएस थे, ठीक है, ठीक है, ठीक है। जी।
और उनको ये भी संज्ञान था कि दिल्ली प्रदेश जो यूटी होने के नाते सिर्फ एक संसदीय सचिव नियुक्त करते हैं, लेकिन उन्होंने जानबूझ के इतने संसदीय सचिव नियुक्त कर दिए।
जी। सचिव नियुक्त होता है, ठीक है, वो मालूम है। जी। जी।
तो ये दिल्ली वालों के जो विकास के साथ जो बिल्कुल लाभ का पद है, बिल्कुल लाभ का पद है, क्योंकि वो अपने विधायकों के दबाव में, क्योंकि ये सारे गुंडे, सारे जो भी मैं अपनी अभद्र भाषा नहीं बोलूँगा, इन सबों को टिकट दिया इन्होंने, क्योंकि कोई सामाजिक तत्व नहीं है इनके अंदर, सारे असामाजिक तत्व कहीं ना कहीं केस में फंसे हैं, किसी की डिग्री फर्जी है और अभी आप देख रहे हैं कोई धमकी देने में जेल से जमानत पर है।
तो कहीं ये लाभ का पद नहीं है क्या? जी। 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 जी।
तो इन सबों को लेकर इन्होंने चुनाव जी-, इनका एक ही मकसद था चुनाव जीतना और दिल्ली की सरकार बनाकर दिल्ली की जो पैसा है उस पर कब्जा करना, और इनका यही एक मकसद था, इसीलिए इन्होंने संसदीय मंत्री बना दिए, कार्य मंत्री बना दिए।
जी। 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 हमारे साथ हैं धीरज वाल्मीकि, जो एफसीआई से अभी अभी एक नए नए नंबर मेंबर बने हैं। धीरज जी, जहां तक मैं दिल्ली की समस्या की बात करूं तो जहां तक मेरे पास भी दो तीन जगह से मैसेज आए हैं कि राशन की दुकान पे, चाहे वो उत्तम नगर हो, बाहरी दिल्ली हो, साउथ दिल्ली हो, राशन की दुकान पे जो है बहुत धांधलेबाजी है। लोगों के लिए जो पंचिंग मशीन होती है, उस पंचिंग मशीन में उनका अंगूठा जो है आता नहीं है, जिसकी वजह से वो वंचित हो जाते हैं राशन को लेके। तो आप एफसीआई के मेंबर हैं लोक जनशक्ति पार्टी से, आप इस मामले को कैसे देखेंगे?
सर मैं बताना चाहता हूँ अपनी जितने भी हमारे लोग हैं दिल्ली वासी हैं सभी को ये बताना चाहता हूँ सारी दुकानों पर मशीनें पहुँच चुकी हैं और ख़ुद दुकानदार सबको फ़ोन करके बता भी रहे हैं और बताया जा रहा है कि वहाँ पर जो भी राशन कार्ड पर जिसका नाम है एक जना जा कर के वहाँ पर अपना अंगूठा लगाए तो जिनके चार नाम है पांच नाम है कोई भी एक जना जा कर के अंगूठा लगा सकता है।
जी। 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 जी।
और हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष पासवान जी के पासवान जी ने जो भी ये फैसला लिया है मशीन लगाने का या जिससे कि चोरी ना हो पाए और सारे दुकानदार डरे भी हुए हैं जहाँ तक मैं देख रहा हूँ।
जी।
अभी मैंने दो तीन जगह जा कर के चेक भी किया है जो मैं देख रहा हूँ अभी, क्योंकि लोगों को ख़ासतौर से लोगों को पता भी नहीं है अभी मेरे मेंबर बनने का, जो मैंने ऑब्जर्व किया है कि जिनका 40 किलो गेहूं होता है उसको वो खुद ही पर्चा फाड़ देता है 28 किलो का, जिसको सात किलो चीनी का होता है उसका वो चार किलो का खुद ही फाड़ देता है और मजबूरी में लोग लेते हैं, वो बोल नहीं पाते वहाँ पर।
जी। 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 जी।
लेकिन मैं सब लोगों से ये बोलना चाहता हूँ कि वो बोलें उसको और दुकानदार से अपना जो पूरा राशन उनका जो होता है वो पूरा राशन लें।
तो आपको नहीं लगता कहीं एफसीआई का मेंबर आने आने के बाद आपको कहीं ऐसा तो नहीं लगता कि जो ये below poverty line ration card के जो मामले हैं, बिलो पॉवर्टी लाइन के मामले हैं, इसको आप खुद जा जाके घर घर जाके डोर टू डोर या इसके ऊपर एक कमेटी बनाए, इसको खुद देखे ताकि लोगों को सही राशन पहुंच सके?
मैं बिल्कुल इसके लिए हमारी एक कमेटी बन रही है और हम पूरा दुकानों पर जाकर के इसको देखेंगे भी और पूरा परखेंगे भी।
जी। जी। जी।
अगर वेट का भी मामला मैं सुनने में जो आ रहा है, लोग जो बोल रहे हैं कि वेट भी कम होता है, उसके लिए भी हम एक प्लान कर रहे हैं कि मशीन का एक प्रावधान रखेंगे हम, आगे लिखेंगे उसके लिए कि भाई उसका एक मशीन जो है जांची परखी एक मशीन वहाँ पर दी जाए जिससे कि राशन कम ना हो।
जी। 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 और जो अगर जो दोषी पाया गया उसके लिए आप क्या सजा के लिए सोचेंगे?
उसके लिए सख्त से सख्त कार्रवाई होगी और हो सकता है कि दुकान पर भी जो है आ, आ, सील कर दी जाए उसकी।
तो ये थे हमारे साथ दलीप बाल्मीकि जी, दिल्ली प्रदेश लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष हैं। इन्होंने बताया कि फैसला आया है, देर से आया है मगर दुरुस्त आया है।